नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। birds की ब्रीडिंग कराते हुए किन पाँच बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए? देखिए, सबसे पहले जो यदि हम अपने birds की ब्रीडिंग कराना चाहते हैं, सबसे पहले तो आपको birds की ब्रीडिंग एज के बारे में आपको पता होना चाहिए। आपको पता है कि हर birds एक स्पेसिफिक एज में जाकर जो है ब्रीडिंग के लिए तैयार होता है। हम बात करते हैं स्पेशली पैराकीट्स के बारे में, तोते के बारे में। अब पैराकीट्स में आप बजीगर देखेंगे, फिंचेस देखेंगे, या लार्ज पैराकीट्स जैसे मकाऊ वगैरह है, सल्फर क्रिस्टेड है, अफ्रीकन ग्रे है। हर पैराकीट्स की जो ब्रीडिंग एज होती है डिफरेंट डिफरेंट्स होती है। पैरेट्स का साइज जो छोटा होता है तो मोस्टली ये जो है छोटी एज में ब्रीड करना शुरू करते हैं। जितने भी बड़े पैराकीट्स हैं जैसे अफ्रीकन ग्रे है या मकाऊ वगैरह से, ये तीन से चार साल के बाद जो है सेक्सुअली मैच्योर होते हैं और ब्रीडिंग के लिए तैयार होते हैं। इस, इसलिए आप जो भी ब्रीड्स पाल रहे हो आपको उसकी ब्रीडिंग एज के बारे में सबसे पहले आपको नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ब्रीडिंग के साथ साथ आपको मेल फीमेल की पहचान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप जो पेयर आपने बनाया है आप ये श्योर हो जाएं कि आपने मेल फीमेल का ही पेयर बनाया है। यदि आप डाउटफुल हो तो आप अपने birds का डीएनए टेस्ट करा करके मेल फीमेल की कंफर्मेशन कर लिए, उसके बाद ही आप ब्रीडिंग पेयर लगाने के बारे में सोचिए। birds का जो बिहेवियर होता है ब्रीडिंग के दौरान वो बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है, इसलिए आपको हर birds के नेचर के बारे में पता होना चाहिए। कुछ birds ऐसा होता है ब्रीडिंग के दौरान एकांत मांगते हैं, मतलब आप ये सोचो कि आप birds को एक ऐसे माहौल में रखें कि birds को वहाँ शोर शराबा डिस्टर्बेंस ज़्यादा रहेगा तो आपका birds कभी भी ब्रीडिंग की तरफ आकर्षित नहीं होगा, या ब्रीडिंग birds आपके साथ बहुत ज़्यादा रहता है और आप चाहते हो कि ब्रीड कर। देखिए, ह्यूमंस के जब ज़्यादा टच में कॉन्टैक्ट में birds रहते हैं वो ब्रीडिंग के लिए जल्दी से तैयार नहीं होते, इसलिए ब्रीडिंग birds का कोशिश करना चाहिए बिल्कुल सेपरेट करके रखें और उनको एक ऐसे प्लेस पे रखें जहाँ पर कम से कम डिस्टर्बेंस हो, क्योंकि जब birds का एक बार ह्यूमन के साथ बॉन्डिंग लेवल ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, birds कभी भी अपने साथ पेयरिंग या मीटिंग बनाने के लिए तैयार नहीं होता, या उसका बॉन्डिंग लेवल दूसरे birds के साथ होता ही नहीं है, ह्यूमंस के साथ टच ज़्यादा हो जाता है। इसलिए आप कोशिश कीजिए जो भी ब्रीडिंग के लिए जो birds आपने सिलेक्शन किए हैं उनको सेपरेट रखें, आप उनके पिंजरे के अंदर या केज के अंदर या उनके एवरीज के अंदर रखिए, उनको टाइम पर खाना पानी दीजिए और उनकी जो सफाई वगैरह रेगुलर करते रहिए, तो ही आपका birds का जब आपस में इंटरेक्शन होगा तो ब्रीडिंग के लिए वो तैयार होंगे। और फिर ब्रीडिंग के लिए जो आपने जो घर बनाया है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपने उसकी केज के अंदर जो उसकी ग-, आप हर ब्रीड्स का देखिए, छोटे फिंचेस हैं, आप उनके लिए सिंपल एक टोकरी आप रख सकते हो, उसमें फिंचेस जो है घोंस घास वगैरह ले जा करके अपना घोंसला खुद से तैयार कर लेती है। बजरीगर के लिए आप मटकी आप लगा सकते हो, वुडन बॉक्स आप लगा सकते हो। जो लार्ज पैराकीट्स हैं उनके लिए ब्रीडिंग बॉक्स का साइज भी बड़ा होना चाहिए और लार्ज पैराकीट्स के लिए स्पेस बहुत मैटर करता है ब्रीडिंग के लिए। यदि आप किसी छोटे से पिंजरे में आप सोचोगे कि ब्रीड कर जाए, लार्ज पैराकीट्स कभी भी नहीं करेंगे। केज का साइज कम से कम दस बाई दस का एक रूम का सेट जितना होना चाहिए। उसमें आपका जो ब्रीडिंग बॉक्स है वो काफ़ी बड़ा होना चाहिए, ताकि जिस हिसाब से आपके birds का साइज है उससे डबल साइज जो है केज के ब्रीडिंग बॉक्स के अंदर होना चाहिए, ताकि आपका birds मेल और फीमेल जब दोनों बॉक्स के अंदर चले जाते हैं उनको प्रॉपर बैठने का प्रॉपर स्पेस होना चाहिए। उसमें birds अनकंफर्टेबल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अंडे दे देने के बाद जब birds उन अंडों के ऊपर बैठेगा, इंक्यूबेट करेगा, तो birds के पास प्रॉपर इतना स्पेस होना चाहिए कि दोनों birds भी अंदर एक साथ बैठ सके, या एक birds अगर बैठा हो कंफर्टेबली बैठ सके। इसलिए birds का ब्रीडिंग बॉक्स सबसे इंपॉर्टेंट होता है ब्रीडिंग के लिए। तीसरी चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है, birds जो मेल फीमेल आप सेलेक्ट करते हैं, कभी भी इन ब्रीडिंग का मेल और फीमेल आप सेलेक्ट ना करें। इन ब्रीडिंग लोगों को इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं होती। लोग अगर अक्सर जो है मार्केट से मेल और फीमेल ले भी आते हैं, लेकिन उनको नहीं पता होता क्योंकि जो पिछली जनरेशन है जहाँ से वो आए, कहीं वो पीछे बैकग्राउंड से वो दोनों जो पेयर है वो ब्रदर सिस्टर तो नहीं है। इसको इनब्रीडिंग बोलते हैं। जो पेरेंट्स होते हैं वो अलग-अलग होने चाहिए दोनों बच्चों के, मेल का पेरेंट्स और फीमेल, इनका अलग-अलग पेयर से यदि आप मेल फीमेल का सिलेक्शन करेंगे तो आपको जो है ब्रीडिंग का रिजल्ट अलग अच्छा मिलेगा। क्योंकि इनब्रीडिंग में बच्चे हो जाते हैं, अंडे हो जाते हैं, लेकिन इनब्रीडिंग का जो ब्रीड वाइज प्योरिटी होती है उसका रिजल्ट काफ़ी ख़राब होता है। इसलिए birds का सिलेक्शन करते वक्त ये आपको कंफर्म हो जाना चाहिए, या आप एक ऐसे सोर्स से birds को परचेज करें जहां पर आप ये श्योर हो कि आपने इनब्रीडिंग का बेबी नहीं सेलेक्ट किया है। दोनों के पेरेंट्स का अलग अलग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। केज की लोकेशन जो लास्ट है, केज की लोकेशन सबसे इंपॉर्टेंट होती है। कुछ birds ऐसे होते हैं कि वो आपके ड्राइंग रूम में भी ब्रीड कर जाते हैं, लेकिन कुछ birds को जो है एक प्रॉपर आइसोलेशन चाहिए होता है। यदि मैं स्पेशली अफ्रीकन ग्रे पैरेट्स की बात करूं या मकाऊ वगैरह की बात करूं, ये जब तक आप सामने रहेंगे कभी भी ब्रीड्स नहीं करेंगे। इसलिए आप कोशिश कीजिए इनको, इनकी जो लोकेशन है केज की घर के किसी ऐसे कोने में होनी चाहिए बिल्कुल एकदम से शांत हो, एकांत हो और आपके birds का वहाँ डिस्टर्बेंस ना हो, वहाँ पर शोर भी नहीं जाना चाहिए। तो ही जो birds है ब्रीडिंग के लिए अपने आपको प्रिपेयर करेगा और आपको जो है ब्रीडिंग का रिजल्ट देखने को मिलेगा। birds की एज भी सिलेक्शन का एक क्राइटेरिया होता है। चार से पाँच साल में जो है बड़ी ब्रीड्स मैच्योर होती है ब्रीडिंग के लिए, और जो छोटी ब्रीड्स है जैसे आपका कॉकटेल हो गया, आपका फिंचेस हो गए या बजरीगर्स हो गए, ये 12 से 14 महीने के बीच में जो है ब्रीडिंग के लिए तैयार हो जाते हैं। इसलिए जिस वक्त आप ब्रीड birds आप परचेज कर रहे हो उसकी एज का कंफर्मेशन आपको ज़रा ज़रूरी होना चाहिए, क्योंकि यदि आप डिफरेंट एज ग्रुप के मेल फीमेल की पेयरिंग करेंगे तो आपका कभी भी पेयर नहीं बनेगा। और उसमें जो है जब आपके दोनों में से कोई एक बर्ड सीट में होगा तो दूसरा birds तैयार नहीं होगा मीटिंग के लिए, क्योंकि उनकी एज में काफ़ी डिफरेंस है। यानी एक birds तो सेक्सुअली मैच्योर हो गया और एक में उस लेवल के हार्मोन ही नहीं है कि आपका birds जब एक ब्रीडिंग के लिए तैयार है तो दूसरा कोई रेस्पॉन्ड नहीं करेगा। इसलिए जब दोनों की एज है वो प्रॉपर इस तरीके से होनी चाहिए कि ब्रीडिंग के टाइम पर दोनों के अंदर प्रॉपर बैलेंस होना चाहिए, तभी आपको जो है ब्रीडिंग का हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रेट देखने को मिलेगा, रिजल्ट जो है देखने को मिलेगा। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है ब्रीडिंग कराते हुए हमें किन पांच बातों का ध्यान रखना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।